वेल्कम इस्टुडेंट्स तु मैं चैनल दिसी तेशियर आज का मारे टोपिक रहने वाला है हेल्टो कौन लंक इंसर अगर आप चैनल पर नहें तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब करने तो चली शुरू करते हैं सबसे बहुत हम आइडेंटिफिक्शन डेटा लिख लेंगे जिसके अंदर नेम, सब्जेक्ट, टॉपिक, मेथड़ टीचिंग, क्लास, एवियर्स कोन से उस करेंगे हम, नमबर विश्टुएंट्स कितने रहने वाले हम, टाइम दॉरेशन और डेट लिख लेंगे इसके बाद में हम प्रिवियस नोले लिखे हैं, ग्रूप मेंबर्स की, पहले से कितना पता है इस टॉपिक से रिलेटेड, इसके बाद में जनरल अबजेक्टिव लिख लेंगे हम, जनरल अबजेक्टिव के बाद में, स्पेसिफिक अबजेक्टिव लिख लेंगे हम, यह इसके बाद में teaching learning activity में जो भी हम method यूज़ कर रहे हैं एवियर्ट में जो एवियर्ट सी उज़ कर रहे हैं और लाश में evaluation के लिए questioning कर लेंगे इंट्रक्शन हो जाएगा इंट्रक्शन के बाद हम definition लिख लेंगे इसकी definition के बाद risk factor कौन-कौन से हो सकता है जनकी वज़े से lung cancer हो सकता है क्यों cancer का कोई exact cost तो रहता नहीं है तो risk factor रहता है जनकी वज़े से chances बढ़ जाते हैं इसके बाद science symptoms लिख लेंगे हम ठीक है यह science symptoms हो जाएंगे lung cancer के science symptoms के बाद complication लिख लेंगे लंग cancer होने के बाद और कौन सी condition अकर हो सकती है इसके बाद में treatment of lung cancer वह कौन-कौन सी treatment method हम यूज कर सकते हैं cancer के treatment के लिए सब्सक्राइब हो जाएंगे इस सब्सक्राइब हो जाएंगे और फिर हम प्रिवेंशन ओफ लंग cancer कौन-कौन से prevention हम पहले ही कर सकते हैं जिसकी वज़े से lung cancer हो ही ना तो यह प्रिवेंट मीजर्स हो जाएंगे कुछ कि लाश्ट में विब्लियोग्राफी लिख लेंगे वह हमने जो रेफ्रेंस लिया डेटा लिखने के लिए वह कहां-कहां से लिया था कौन-कौन सी बुक की help ली यह बुक हो जाएंगी और यह हमारे नेट रेफ्रेंस हो जाएगा लाश्ट में अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को हिट कर दें ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अ बाद हूंगा धरनेवाद